तो सद्गुरू, वहां अंदर जबरदस सूर्जा है, मैं जैसे ही अंदर गया, वहां सभी ब्रह्मचारी जब कर रहे थे, उनके जब में कुछ खास है, यह आपको ठीक कहां पर छूता है, यह एक तरह से हुर्जा देता है, तो ब्रह्मचारी क्या होता है, मेरा मतलब तो मुझे बताईए, और मैं कहना चाहता हूँ कि अंदर इस त्री पुरुष दोनों है, ऐसा नहीं है, वे सन्यासियों की तरह नहीं है, जहां महिलाएं अलगमट में होती हैं, और पुरुष सन्यासी अलगमट में, यहां तो सब लोग यही है, उधारन के लिए, कोई माउ फिर वो बहुत कठोर मौसम में जाता है, जीवन का हर सुक छोड़ते हुए, सुवधाएं, परिवार, समाज, हर उस चीज का त्याग करता है, जिसे आम लोग आम तोर पर पाना चाहते हैं, सिर्फ पहाण पर चड़ने के लिए, पर क्या आपको वाकरी लगता है कि यह त्य चर्य शब्द का मतलब है, ब्रह्मन मतलब परम, चर्य मतलब मार्ग, वे परम के मार्ग पर हैं, या दूसरे शब्दों में वे छोटी चीजों से संतुष्ट होने को तयार नहीं हैं, तो हर वो व्यक्ति जिसने अपने जीवन में कुछ सार्थक रचा है, उसने सौभाविक रूप से उन मामूली सुखों का त्याग किया है, जो दूसरों के पास हैं, जब आप फिल्म बना रहे होते हैं, शायद आप ठीक से खाते या सोते नहीं होंगे, क्या आप दोपैर की जपकी लेते हैं, पत्नी के साथ बैठते हैं, नीन का मज़ा लेते हैं, परिवार के वे परम सत्य के मार्ग पर हैं, इसके कारण उनका ध्यान उन चीजों पर नहीं जाता, जिन्हें लोग कीमती समझते हैं, तो परम क्या है? देखे, यहां अगर आप आस-पास देखें, यहां इट पत्थर हैं, बलकि मिट्टी और पत्थर हैं, पेड़ पौध हैं, यह सृष्टी है, अगर आप इसे यहां देखें, तो इसी मिट्टी से यह पेड़ निकला है, अभी इसमें फूल नहीं हैं, पर इसमें बहुत सु इसी मिट्टी से आम का पेड़ निकलेगा और आम देगा, इसी मिट्टी से आप बने हैं और फिल्म बना रहे हैं, इसी मिट्टी से मैं बना हूँ और मैं गुरू हूँ, तो यहां कुछ ऐसा है जो इस मिट्टी को पेड़, फल, फिल्मेकर, गुरू और अर्बो दूसरी ची कि वो क्या है कि आप इसका अनुभव नहीं करना चाते और अगर ये स्वर्ग में कहीं होता तो मुझे कोई मतलब नहीं होता मगर जब आप एक केला खाते हैं तो वो केला आपके अंदर इंसान बन जाता है यहां कुछ है जो चावल के दाने या केले को या फिर रोटी को इंस चाते तो ये वो लोग हैं जो उसका स्वाद चक चुके हैं और अब उसे पूरा पाना चाते हैं उन्हें अपने खाने की परवा नहीं है उन्हें शराब, सिगरेट या दूसरे मामूली शारिरिक सुखों का आनंद उठाने की परवा नहीं है जिनकी बाकी लोगों को लट लग गई है उन्होंने परम तत्तो का स्वाद चक लिया है और आब उन्हें वो पूरा चाहिए वे उससे कम कोई भी चीज़ पाकर संतुष नहीं होंगे ठीक है मैं समझ गया कि इसे अनुभव से जानना होगा ये एक अनुभव से जुड़ी समवेदना या उससे कहीं ज्यादा है परम की बात कीजिए परम क्या है एक गुरु होने के नाते मेरा काम सिर्फ आपको उस परम का स्वाच चखाना है ताकि आपके जीवन में हलचल मत जाए आप दीवाने हो जाए और उसे पाना चाहें स्वाच चखने के बाद आपसे रुका नहीं जाएगा तो आपका काम लोगों को दीवाना करना है हाँ क्यूंकि लोग अगर आराम सुरक्षा के नाम पर जीवन भर सोते रहते हैं तो वे अपना जीवन बरबाद कर रहे हैं उन्हें पूरा रास्ता तै करना चाहिए ये मेरी इच्छा नहीं है उनकी भी इच्छा है क्यूंकि अगर आप में कुछ करने की इच्छा है अगर सीमाएं पसंद नहीं है आपके अंदर कोई चीज है जिसे हमेशा परंतत्व की चाहत है तो ये मेरा विचार नहीं है ये मेरा सिधांत नहीं है कि आपको परंतत्व को खोजना चाहिए आप वैसे भी अचेतन तरीकों से परंतत्व को खोज रहे हैं मैं कह रहा हूं कि अचे इसदी चेतन होकर खोज रहे हैं. तो परमसत्य क्या है? क्या कोई और शब्द भी है? मेरा मतलब मैं शब्दों की तलाश कर रहा हूँ. तो परमसत्य क्या है? देखिए हम किसी भी चीज़ पर सिर्फ वैसे विचार कर सकते हैं, जैसे फिलाल आप समझते हैं. अगर मैं कुछ ऐसा कहूँ जो आपकी समझ से परे है, तो ये आपको मेरी बात मानने या न मानने के लिए मजबूर करना होगा. मैं ऐसे फालतू के काम नहीं करना चाहता है. मेरे ख्याल से ये घटिया मांग है कि आपको मुझ पर विश्वास करना होगा. तो अभी आपके जीवन में इसी पल यहां खड़े हुए आप देख सकते हैं, कि जिसे आप मैं कहते हैं, वो असल में आपने समय के साथ इखटा किया है. आपके मन की बात करें, तो ये छापों का एक बड़ा धेर है, आपके शरीर की बात करें, तो ये भोजन का एक धेर है. तो आपने इसे एखटा किया है, आप जो एखटा करते हैं, वो आपका हो सकता है, पर क्या कभी वो आप हो सकता है? नहीं, फिर आपका से परे, आप क्या है? तो आप यहां मौझूद हैं, पर आप ये भी नहीं जानते कि मैं कौन हूँ तो ये मैं, फिलाल हम इसे ऐसे देखेंगे, ये मैं ही परमसत्य है ये मैं कोई साधरन मैं नहीं है, ये मैं एक रोटी को इनसान बना सकता है एक केले को इनसान बना सकता है, ये कोई साधरन चीज नहीं है ये मैं जो एक केले को इनसान बना सकता है, इसी ने इस ब्रह्मान को भी बनाया है ये कोई अलग मैं नहीं है तो चुनाओ सिर्फ ये है, या तो आप यहां स्रष्टी के एक अंश के रूप में रहें या आप खुछ रश्टा के रूप में मौजूद हो सकते हैं फिलाल यही परम सत्ते है परम इससे जादा है पर अभी यही परम है